Good morning students, this video is for class fifth SST. हमने जो लास्ट में सेकंड चैप्टर जो हमने पढ़ा था लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड, उसका आज हम बुक वर्क करेंगे। हमारा चैप्टर हमने रीड आउट कर लिया था, आज हम उसका बुक वर्क और उसके जो वर्ड मीनिंग है चैप्टर के वो हम करेंगे। स्टार्ट करते हैं अपना बुक वर्क। देखिए इसमें पहले जो बुक वर्क है इसमें जो पढ़ दिया हुआ है fill ups, fill in the blanks दिए हुए हैं। स्टार्ट करते हैं इन्हें। फर्स्ट देखिए, the zero degree latitude is known as the dash. क्या कहलाता है वो? वो कहलाता है प्राइम मेरिडियन। ठीक है। सेकंड देखिए, the dash is marked as 90 degree south. इसका आएगा साउथ पोल। जो साउथ पोल है वो मार्क किया जाता है 90 डिग्री साउथ से। ठीक है। थर्ड जो है वो है the 23 and half degree north latitude is known as the dash. क्या कहलाता है वो? Tropic of cancer. Next देखिए fourth, the meridians to the east of the prime meridian are marked as. कैसे मार्क किया जाता है? Degree east. नेक्स्ट देखिए, the Tropic of Capricorn lies to the dash of the equator, तो 23 एंड हाफ डिग्री साउथ। ठीक है, तो इस तरह से हमारे जो फिलअप है वो आ, पूरे होते हैं। अब देखिए हम जो बी पार्ट है उसमें दिया हुआ है true false. State whether the following statements are true और फॉल्स। बताना है कि जो स्टेटमेंट्स दी गई हैं वो ट्रू हैं या फॉल्स। फर्स्ट देखिए, the equator divides the earth into four equal halves. इसका आएगा फॉल्स। क्यों? क्योंकि जो इक्वेटर है वो अर्थ को टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड करता है, इसलिए फॉल्स है। सेकंड देखिए, 180 degree west is known as the prime meridian. इसका आएगा फॉल्स। थर्ड देखिए, the two end points of the globe are called the poles. True. North pole और साउथ पोल कहलाते हैं ना, जो ग्लोब में एंड पॉइंट्स होते हैं वो क्या होते हैं? पोल्स। नेक्स्ट देखिए, latitude form a network called grid. इसका आएगा फॉल्स। क्यों? क्योंकि जो लैटिट्यूड्स हैं और लॉन्गिट्यूड्स, इनका जो नेटवर्क बनता है इमेजिनरी लाइन के थ्रू वो कहलाता है ग्रिड, इसलिए इसका आंसर आएगा फॉल्स। नेक्स्ट देखिए फिफ्थ लास्ट जो हमारा ट्रू फॉल्स है, the equator is an imaginary line. इसका आएगा फॉल्स। ठीक है, अब देखिए हमारे जो ट्रू फॉल्स है वो कंप्लीट होते हैं। इसके बाद जो हमारा सी पार्ट है वो होता है मैचिंग। इसमें हमारे दो कॉलम दिए हुए हैं, कॉलम ए और कॉलम बी, इन्हें हमें क्या करना है? मैच करना है। ठीक है, फर्स्ट देखिए ज़ीरो डिग्री, तो ज़ीरो डिग्री क्या होता है? इक्वेटर। ठीक है, मैच करेंगे हम इक्वेटर से। सेकंड देखिए 90 डिग्री नॉर्थ, ये क्या आएगा? नॉर्थ पोल। ठीक है, नेक्स्ट देखिए 23 and half degree north, इस इसका आएगा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ठीक है, नेक्स्ट देखिए 66 एंड हाफ डिग्री साउथ, इसका आएगा अंटार्कटिक सर्कल।
नेक्स्ट देखिए लॉन्गिट्यूड, इसका आएगा लास्ट, इसका है मेरिडियन, इससे रिलेट करता है मेरिडियन से। तो इस तरह से जो हमारा बुक वर्क है, फिलअप्स हमारे, ट्रू फॉल्स और मैचिंग कंप्लीट होते हैं। अब हम इसके जो कॉपी वर्क है वो वर्ड मीनिंग हमारा वो स्टार्ट करते हैं। तो आइए नेक्स्ट पेज पर, इसमें हमारे वर्ड मीनिंग दिए हुए हैं। तो देखिए पहला जो दिया हुआ है वो है लैटिट्यूड्स, इसका होता है अक्षांशों, ठीक है। लॉन्गिट्यूड सेकंड है, इसका होता है देशांतर। थर्ड देखिए इमेजिनरी, इसका होता है काल्पनिक। नेक्स्ट देखिए हॉरिजॉन्टल, इसका है क्षैतिज यानी पड़ा हुआ। नेक्स्ट है वर्टिकल, इसका होता है खड़ा है लंबवत। नेक्स्ट आता है इक्वेटर, इसका होता है भूमध्य रेखा। नेक्स्ट देखिए पोल, इसका होता है ध्रुव, साउथ पोल और नॉर्थ पोल हमने पढ़ा था, ठीक है। नेक्स्ट है मेरिडियन, इसका होता है देशांतर या मध्याह्न। नेक्स्ट देखिए ग्रिड, ग्रिड क्या होता है जाल। नेक्स्ट देखिए कोऑर्डिनेट, इसका होता है निर्देशांक। नेक्स्ट देखिए लोकेशन, इसका होता है स्थान। नेक्स्ट देखिए डेस्टिनेशन, इसका होता है गंतव्य। लास्ट जो आता है वो है पैरेलल, ठीक है, इसका क्या आएगा समानांतर, ठीक है बेटा, ये लास्ट है पैरेलल, इसका होता है समानांतर। तो इस तरह से जो हमारा बुक वर्क है और जो हमारे वर्ड मीनिंग है बेटा वो कंप्लीट होते हैं। जितना भी आपको ये इस सेकंड चैप्टर जो हमारा है इसका बुक वर्क कराया है, अपनी बुक में फिल करें, ठीक है। और जैसे जैसे मैंने फिल अप, ट्रू फॉल्स और मैचिंग कराई, इसी तरह से आप इन्हें बुक में फिल करें। और जो वर्ड मीनिंग है आपके चैप्टर टू के, ये आप अपनी चैप्टर टू के चैप्टर टू के स्टार्टिंग में वर्ड मीनिंग जो है वो नोट डाउन करें, ठीक है। आगे इसके जो क्वेश्चन आंसर है डिटेल्स में और शॉर्ट में वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। इस तरह से आप अपना बुक वर्क और वर्ड मीनिंग कंप्लीट करें। Thank you.